Hello guys, welcome to my YouTube channel. आज मैं आप लोगों के लिए बायोलॉजी का आपका 13 क्लास लेके आया हूं, जिसमें आज हम लोग फिर से क्या करेंगे, आपका जो digestive system स्टार्ट किए थे उसको कंटिन्यू करेंगे। पिछले क्लास में हम क्या किए थे, आपको टीथ तक जो आपका क्या किए थे बता चुके थे, कंप्लीट कर चुके थे। अब इसके बाद हम आएंगे आपका नेक्स्ट सारे चीज को हम क्या करेंगे समझेंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और देखते हैं आपका बायोलॉजी का ये नेक्स्ट आपका तेरहवां जो वीडियो है उसको स्टार्ट करते हैं। और चलिए सबसे पहले तो हम देखेंगे इसमें उस दिन आपका क्या बताया था आपको डाइजेस्टिव ये सिस्टम में आपका टिथ टिथ चल रहा था, उसी में आपका खत्म हो गया था आपका वीडियो। इसी में आपका थोड़ा सा जो कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट बचा हुआ था उसको आपको जगह नहीं था, स्पेस नहीं था, तो आपको बोले थे कि नेक्स्ट क्लास में आपको क्या किया जाएगा बता दिया जाएगा। तो चलिए देख लीजिए। सबसे पहले तो हम टिथ में ही आपका सारा चीज बता चुके थे, उसमें मिल्क टिथ था, जो परमानेंट टिथ था, सारे चीज को उसमें कंप्लीट कर चुके हैं। अब हम आएंगे आपका, देखिए चूहा जो आपका रैट होता है वो कुतरने के लिए, किसी चीज को कुतरने के लिए जो होता है वो अपना किस दांत का प्रयोग करता है, तो इंसीजर का ही प्रयोग करता है, पूछा जा सकता है एग्जाम में। नेक्स्ट हम बात करेंगे हाथी का भी जो इंसीजर दांत होता है वही क्या होता है, आपको जो बाहर में दिखाई देता है जो आपका दो दांत, वो आपका इंसीजर ही होता है, इस चीज को भी याद रखिएगा। नेक्स्ट हम बात करेंगे दांतों के जो ऊपर होता है, ठीक है ना, एनामेल। एनामेल का आपका क्या होता है, परत चढ़ा हुआ रहता है, ठीक है ना उसका। और आपको पता होना चाहिए कि एनामेल जो होता है ना वो दांत में आपका सबसे हार्डेस्ट सब्सटेंस, आपका शरीर में सबसे हार्डेस्ट सब्सटेंस आपको माना जाता है एनामेल को, याद रखना है। नेक्स्ट हम बात करेंगे ये आपका, अब हम बात करेंगे सैलिवा के बारे में, ठीक है। मुंह में आपका सैलिवा, आपको पता है कि सैलिवा के बारे में भी आपको थोड़ा सा पता होना चाहिए, ठीक है। सैलिवा जो होता है हमारे शरीर में आपका जो किस फॉर्म में आपका काम करता है, जिसको हम ये आपका ल्यूब्रिकेंट के फॉर्म में आपका क्या करता है, काम करता है, स्नेह के फॉर्म में चिकना करने का आपका काम करता है, ठीक है ना। और आपको पता होना चाहिए कि दिन भर में आपका एक दिन के अंदर में 1.5 लीटर जो होता है लार का आपका सैलिवा का स्रावन जो होता है, ठीक है ना। इस चीज को आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट हम बात करेंगे सैलिवा जो होता है आपका, सैलिवा दो टाइप्स के होता है, ठीक है। सबसे पहला अगर हम बात करेंगे तो टाइलिन आपका जो पी टाइलिन आपका टी, ये पी साइलेंट रहता है टाइलिन, ठीक है। ये क्या काम काम करता है आपका, तो ये ध्यान में रखिएगा, ये आपका स्टार्च का क्या करता है, पाचन करता है, ठीक है। और ये आपको भोजन को क्या करता है, मीठा बनाने का काम करता है। कौन आपका करता है, तो ये आपको टाइलिन याद रखना है आपको, पी साइलेंट रहता है। नेक्स्ट हम बात करेंगे लाइसोजाइम, ठीक है ना। दो टाइप होगा, एक तो आपका टाइलिन होगा और दूसरा लाइसोजाइम होगा। लाइसोजाइम क्या करता है कि ये भोजन में उपस्थित आपका जो हानिकारक जो बैक्टीरिया होता है, जो जीवाणु होते हैं, उसको ये क्या करता है आपका नष्ट करता है, ठीक है। नेक्स्ट हम बात करेंगे आपका ये सैलिवा आपका कंप्लीट हो चुका। अब हम बात करेंगे फ्रैंक्स, जिसको हम ग्रसिका बोलते हैं, इसके बारे में हम बात करेंगे, ठीक है ना। इसका सबसे पहले एक छोटा सा डायग्राम है, उसको आप समझ लीजिए। सबसे पहले तो आपको ये दिख रहा है, ये आपका ये नोज हो जाएगा, ठीक है ना। उसके बाद आपका mouth जो होता है, मुंह होता है, ठीक है ना। फिर यहां से जब ये नीचे आता है तो आप देख लीजिए यहां से एक दो नली बना रहता है, ठीक है ना। एक जो होता है आपका विंड पाइप कहलाता है, जिसको हम क्या कहते हैं, ट्रैकिया कहते हैं। जो पहला यहां पर दिख रहा है ये विंड पाइप हो गया, ट्रैकिया हो गया, जिसको श्वसन नली के नाम से भी हम जानते हैं, ठीक है। नेक्स्ट जो दूसरा होगा आपका, जिसको हम आहार नली बोलते हैं, फूड पाइप होता है, जिसको ओसोफेगस भी हम बोलते हैं, ठीक है ना, ओसोफेगस के नाम से जानते हैं आहार नली, ठीक है, जो 23.27 सेंटीमीटर क्या होता है आपका लंबा होता है। और फूड को, ठीक है ना, जो आपका खाना होता है मुंह से आपको Stomach तक, आपका जो पेट तक, आप मतलब आपको पहुंचाने का काम, अगर अमाशय तक अगर हम पहुंचाने का बात करेंगे तो यही पहुंचाता है आपका, ठीक है। नेक्स्ट हम बात करेंगे, इसमें भी आप फिर और नीचे आइएगा तो यहां से आपका एक जो होता है आपका लंग्स होता है और दूसरा आपका जो होता है ये Stomach आपको नीचे फिर आपको बताएं कि जो चला जाता है। नेक्स्ट हम बात करेंगे, इसी में आपको एक चीज और ध्यान में रखना है आपका कि ये आप ध्यान रखिएगा, ये आप जो देख रहे हैं ये एक सीरीज दिख रहा है, ठीक है ना, ये एक सीरीज दिख रहा है मस्कुलर आपको ट्यूब जैसा ये स्ट्रक्चर जो दिख रहा है मस्कुलर ट्यूब टाइप का, इसको हम क्या बोलते हैं, इसको हम बोलते हैं पेरिस्टेलिसिस, ठीक है ना, पेरिस्टेलिसिस। ये क्या होता है, ये सीरीज ऑफ बता रहा है कि इनवॉलेंट्री बता रहा है कि सीरीज ऑफ इनवॉलेंट्री आपका वेव लाइक मसल्स होता है, ठीक है ना, कंट्रैक्शंस विच बता रहा है जो कॉन्ट्रैक्ट करता है, ठीक है ना, विच बता रहा है कि मूव फूड अलोंग द बता रहा है कि डाइजेस्टिव बता रहा है कि ट्रैक, ठीक है। तो ये आपको क्या समझाने का कोशिश कर रहा है कि ये जो पेरिस्टेलिसिस जो होता है ये क्या होता है कि सीरीज ऑफ बता रहा है, देख रहे हैं एक नहीं है, वन मोर है आपका, ठीक है। इसी में आपका जो फूड होता है वो आता है और इससे धीरे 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 करके आपका क्या होता है Stomach तक आपको पहुंचता है। और यही बता रहा है कि ये मसल होता है, सिकुड़ता है, फैलता है, ठीक है ना, कॉन्ट्रेक्शन और रिलैक्सेशन दोनों आपको यहाँ पर देखने के लिए मिलता है। और विच बता रहा है कि मूव फूड अलोंग द बता रहा है कि डाइजेस्टिव बता रहा है कि ट्रैक पर ये क्या करता है, ले जाने का काम करता है, ठीक है। सीधा सा अगर हम बात करें तो आहार नली का फैलना और सिकुड़ना आपका जो होता है, यानी कि वही आपका क्या होता है, ये आपका पेरिस्टेलिसिस होता है, जिसमें आपका कॉन्ट्रेक्शन ऑफ ओसोफेगस आपका दिया हुआ है, ठीक है, इसको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट हम बात करेंगे आपका, ये आपका खत्म हो गया ग्रसिका को अगर हम बात करेंगे तो इसके बाद आता है आपका Stomach, ठीक है ना, Stomach आएगा जहां पर हम क्या बोलेंगे इसको हिंदी में हम अमाशय बोलते हैं, ठीक है, इसी को पेट बोला जाता है। नेक्स्ट हम बात करेंगे ये 25 सेंटीमीटर आपका लंबा होता है। नेक्स्ट हम बात करेंगे ये आपका इसी से आपका सेक्रेट Gastric Juice, इसके वॉल से जो होता है आपका Gastric Juice निकलता है, जिसको हम हिंदी में जठर रस बोलते हैं। और इसका पीएच वैल्यू अगर हम बात करेंगे तो 1.5 होता है। एग्जाम में बहुत बार पूछा जा चुका है कि पीएच वैल्यू आप जो आपका ये Gastric Juice होता है वो पूछा जा चुका है। नेक्स्ट हम बात करेंगे Gastric Juice क्या होता है, तो यहाँ पर Gastric Juice में आपको तीन चार चीज आपको देखने के लिए मिलेगा। एक आपका पेप्सिन हो गया, दूसरा आपको रेनिन होता है, और तीसरा आपका एचसीएल होता है, और चौथा आपका वाटर होता है, ठीक है ना। पेप्सिन का क्या वर्क होता है, तो ये प्रोटीन का पाचन करता है, जो प्रोटीन को क्या करता है पेप्टाइड में चेंज करके आपको ये क्या करता है, इसको डाइजेस्ट करने का काम करता है। नेक्स्ट हम बात करेंगे रेनिन। रेनिन क्या होता है, तो ये मिल्क में आपका उपस्थित जो प्रोटीन होता है उसको क्या करता है, ये पाचन करने का, इसको डाइजेस्ट करने का काम करता है रेनिन। और एचसीएल का बात करेंगे जो हाइड्रोक्लोरिक एसिड होता है, ये आपका पेप्सिन तथा रेनिन के वर्क के लिए क्या करता है, एसिडिक मीडियम को क्या करता है, ये बनाता है, ठीक है ना, ये एसिडिक मीडियम को बनाता है। और वाटर तो आपका शरीर में ऐसे भी आपका रहता है। नेक्स्ट हम बात करेंगे इसके बाद ये आपका कंप्लीट हो गया Gastric Juice को, ठीक है। अब इसी से Stomach से रिलेटेड है आपको ये सारे टर्म्स हैं। अल्सर आप पेट में सुनने के लिए मिलता होगा, बहुत सारा अल्सर हो गया, अल्सर, ठीक है ना। तो ये क्या होता है, तो इसमें जब HCl जो हाइड्रोक्लोरिक एसिड जो होता है हमारे पेट में, Stomach वॉल को क्या करता है, डैमेज करता है, ठीक है ना, डैमेज करने का काम करता है, उसी को हम बोलते हैं कि अल्सर हो चुका है, ठीक है। नेक्स्ट हम बात करेंगे, इसी में आपको एसिडिटी सुनने के लिए मिलता है, एसिडिटी हो गया है। एसिडिटी में क्या होता है कि HCl का जो सेक्रेशन होता है वो क्या होने लगता है आपका, ज्यादा होने लगता है, तो वैसे कंडीशन में क्या होता है, आपको एसिडिटी होता है। नेक्स्ट हम बात करेंगे इनो। इनो के बारे में आप नॉर्मल सुने हैं, इनो का काम सिर्फ छह सेकंड में, हमेशा आप देखते हैं इसका आपका एडवर्टीजमेंट भी आपको देखने के लिए मिलता है, प्रचार वगैरह, ठीक है। तो इसमें होता क्या है, ठीक है, तो ये आपका एसिडिटी है, अगर एसिड ज्यादा आएगा तो जस्ट उसका उल्टा हमको बेस चाहिए, ठीक है ना, तभी वो आपका क्या होगा, कंप्लीट होगा, ठीक है। नेक्स्ट हम बात करेंगे, देखिए तो एसिड ये क्या है, MgOH का हॉल ट्वाइस, MgOH का हॉल ट्वाइस क्या हो गया आपका, जिसको मिल्क ऑफ मैग्नीशिया के नाम से हम क्या करते हैं, इसको हम जानते हैं, ठीक है ना। MgOH का हॉल ट्वाइस से मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड हो गया, ठीक है, मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड हो गया, ये क्या हो गया आपका HCl, ठीक है। इसके साथ ये क्या करता है, कंबाइंड, तो ये एक बेस हो गया और ये एसिड हो गया। एसिड प्लस बेस जब मिलता है तो आपको पता है कि आपको सॉल्ट प्लस वाटर का निर्माण होता है। ये मैग्नीशियम क्लोराइड आपको क्या होता है, शरीर में बनता है और वाटर का निर्माण होता है, ठीक है, जिससे हमारा एसिडिटी जो होता है शरीर में वो क्या हो जाता है, कम जाता है, ठीक है। और ये आप पढ़े हैं एसिड प्लस बेस आपका सॉल्ट प्लस वाटर, जिसको हम न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन के नाम से हम क्या करते हैं, जानते हैं। नेक्स्ट हम बात करेंगे, ये जो आपका दिख रहा है ये Stomach वॉल है, ठीक है, ये Stomach का वॉल हो गया ये, ठीक है। और ये जो दिख रहा है ये इस टाइप से जो डायग्राम बना हुआ है इसको हम बोलते हैं म्यूकस लेयर, ठीक है। ये क्या करता है आपका HCl को Stomach वॉल तक आने से क्या करता है, रोकने का काम करता है। हाइड्रोक्लोरिक एसिड को ये क्या करता है, ये आने से क्या करता है, रोकता है, ठीक है। नेक्स्ट हम बात करेंगे इसी के साथ आपका जो Stomach है ये भी आपका कंप्लीट हो चुका। अब हम इसके बाद जो आपका नेक्स्ट जो आएगा पार्ट उसमें हम क्या करेंगे, इसके बाद वाली जो चीज है उसको बात करेंगे, इंटेस्टाइन के बारे में बात करेंगे, ठीक है। अब हम बात करेंगे यहाँ पर, ये आपका थोड़ा सा ऐसे ही कुछ एक्स्ट्रा क्वेश्चंस आपको ले लिए हैं, ठीक है। नॉर्मल इंक का दाग छुड़ाने के लिए, ठीक है ना, जो आपके शरीर में आपको आपके कपड़े में जो होता है वहां पर दाग लग जाने पर क्या करते हैं हम उसको छुड़ाने के लिए किस एसिड का प्रयोग करते हैं, तो ऑक्जेलिक एसिड का, ठीक है, याद रखना है इसको। नेक्स्ट हम बात करेंगे स्टडी ऑफ लीवर, अगर हम बात करेंगे तो इसको हम हर्पेटोलॉजी बोलते हैं। नेक्स्ट हम बात करेंगे विश्व अंगदान दिवस कब मनाया जाता है, तो थर्टीन अगस्त को मनाया जाता है, तेरह अगस्त को, ठीक है। इसी के साथ आपका ये वीडियो आपका क्या हुआ, आपका समाप्त होता है। और इसके बाद हम फिर से इसके नेक्स्ट पार्ट में आगे हम क्या करेंगे, कंटिन्यू करेंगे, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट वीडियो में हम मिलेंगे। वीडियो को अच्छे से देखिए और वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.